असलाम अलेकुम जी रिक्वेस्ट एक हमारे पास है मैट्स की बुक काउंडाउन फोर पेज नमबर वन वन फाइव एक्स्प्रेम करना है तो आपके सामने मुश्किल पेज नहीं है कुछ नई टरंस हैं इसके अंदर जिसकी वैसे कि शायद किसी को दिफिकल्टी हो रही हो हम मुक्तलिफ यूनिट्स यूज़ करते हैं चीज़ों को मेज़र करने के लिए जैसे हम लैंट के लिए जो है वो मीटर यूज़ करते हैं ग्रैम वेट के लिए किसी चीज़ का वदन करने के लिए हम किसी चीज़ की कैपसिटी मालूम करने के लिए लीटर यूज़ करते हैं और अगर वो चीज़ें कम हो तो हमें यूनिट को छोटा करके देखना पड़ेगा अगर वो चीज़ें ज्याद कि अगर मैं अपनी गली की लंबाई ना पूँ तो शायद मैं कहूं कि जी मेरी गली की लंबाई जो बहुत जादा सब्सक्राइब maybe five thousand meters ठीक है तो इतना जादा बड़ा number लिखने के लिए अगर किसी के एक शहर से दूसरे शहर का distance अगर आप देखें तो let's suppose एक शहर से दूसरे शहर का distance अगर हो two hundred thousand meters अब जारे बहुत बड़े-बड़े numbers हो गए तो इसलिए जो बड़े बड़े यूनिट्स है या बड़े बड़ी मेजरमेंट्स है उसके लिए यूनिट को हम फुरसा बड़ा कर देते हैं मीटर को फुरसा और बड़ा कर देते हैं तो मीटर को बढ़ा करकी क्या करते हैं? तो यह सारी information यहां मौझूद है कि हम क्या करते हैं? जब 1000 meters होते हैं तो हम मीटर के आगे एक लगा देते हैं क्या? किलो ना सिर्फ मीटर के आगे बल्कि और चीज़ों के आगे भी लगता है किलो का मतलब है 1000 times 1000 times तो हम बताते हैं हेक्टो किसी चीज्श को टैन्ट टैंज बताना होता है तो हम बताते हैं decad तो अब क्या हुआ यह सारे युनिट्स बढ़ ही करने की बात थी। तो अगर मैं कहूँगा 10 तो मैं कौँगा मेरी गली एक हेक्टो मीटर लंबी है तो मैं कौँगा मेरे और आपके घहका फासला पांच हजार मीटर है तो मैं कौँगा फाइफ किलो मीटर है करता है तो अगेन अगर इसकी बात करें कि अगर एक शार से दुसरे चार का फासला था तो क्या लिखेंगे वन थाउजंड की जगा हम केलो लगा देंगे तो 200 किलो मीटर ठीक है यह 5000 की जगा हम लगा देंगे है ऐसक है में दिके फाइब किलो मीटर किलो कि पर्रेजंड कर रहा है ृश्टे के घाड कर रहा है 20 म दौट छी जी जी हम क्या लगाएंगे हैकट मीटर मी वन हेक्ट मीटर अच्छाँ आप देखेंगे कि हम आप सप पने डे तो डे लाईट कें अगर divides की बात कर तो kilometer ही use करते है हेक्ट سब्सक्राइ चाहिए लेकिन जाहर है सारे units आपकर पता होने चाहिए फिर जो जाहा जो आप कर लें वो कुछ चीज बहुत चोटी है बहुत छोटी है एक मीटर से भी छोटी है तो ऐसी चीज़ को नापने के लिए मीटर की टाम्स के बजाए जो कि अगर हम मीटर में नापेंगे तो पर डैसिमल में जाना पड़ेगा आधा यह वन मीटर है तो अगर इसके दस टुकड़े किये जाए एक तो त्रीम चार पांच छे साथ आद्मापर तो यह कहलाएगा डेसीमीटर ठीक है इसके एक टुकड़ा जए वह डेसीमीटर कहलाएगा जिस वन डेसीमीटर ठीक है यही तरह से अगर आप इधर देखते हैं तो एक मीटर के अगर सौ टुकड़े किये जाए तो कहलाएगा सेंटीमीटर उनमेंसे एक टुकड़ा अगर एक टुकड़े के एक हजार टुकड़े किये जाए तो एक टुकड़ा कहलाएगा मिली मीटर ठीक है अच्छा मीट के लावा भी बात हो सकती है जैसे के हम बात कर रहें के लीटर की बात कर लें तो किलो लीटर एक हजार लीटर मिली लीटर एक लीटर को एक हजार टुक्रों में डिवाइट करके मैं उसे एक टुक्रा लेना तो लीटर हो मीटर हो ग्राम हो किलो ग्राम और मिली ग्राम सब यूज किया जाता है तो यह कुछ इंफरमिशन थी जो कि इस पेश पे मौझूद थी और इसकी बुनियाद पर हम कुछ सवाल देख लेते हैं एकड़ी मीटर किया था यह राड़ी डिवाइट बैट इन तो एकड़ी मीटर कितने मीटर के बराबर है divided by 10 तो इसको लिख सकते हैं 1 upon 10 अब 1 upon 10 को आपने अगर decimal किया वाई तो आप लिख सकते हैं 0.1 चीक है अच्छा जी आगे चलते हैं एक hectoliter हेक्टो तो क्या था हमारे पास अगर आपको याद हो यह रहा है hectoliter का मतलब क्या हुआ कि 100 liter एक centimeter का मतलब क्या हुआ meter के कितने टुकड़े किए हमने meter के हमने 100 टुकड़े किए तो वन अपन हंड्रेड मीटर आगर आपको decimal आता है तो आप इसको लिखेंगे 0.01 meter ठीक है एक milligram को कितने से डिवाइड किया 1000 से और अगर आप इसको decimal में लिखेंगे तो क्या बनेगा 0.001 तो आप उयाद होगा ना एक जिरो से एक जाता है जुसरे से जुसरे जाता है तीसरे पर जाता है यह जाता है यह जुद्पिटे किया लिटर किया था यह तैन टाइमस मुटिप्लाइए कि लिखेंगे अं टेन लीटर के बराबर रहभर अब सारे करोंगा वरना तो फ याद करें किया था हेक्टो था हंडडीड ठीक है तो इसको मैं यहां करता ह líd है वन अपन्वाइब है याट का मतलब हें घ्राम्स ताथ को भी वन अपन फाइब को आपस में सिंपलिफाय करना चाहिए हमें तो five one's are five five two's are ten जीव एक्स्रा लाएगा तो this is equals two कितने ग्राम्स 20 ग्राम्स ठीक है तो यहाँ से 20 आना चाहिए ठीक है जी तो बिसिकली हेक्टू की जगा हमने तो लगा दिया लेकर इसको फोर से मिल्टिप्लाई भी करेंगे तो यह क्या हो जाएगा इस वादे सवाल को नीचे देखते हैं यह आपसमें सवाल हो सकता है आपको पता है कि दोनों even numbers है तो दोनों सवाल हो सकता हैं दूसरे से तो टू से पहले असानी के लिए कर लेगते है तो टूसर फोर तो फाइट गए फिर आपको बाता है आपसमें डिवाइड हो सकता है क्योंकि यह भी इवन है यह वह तो एक्चली यह वन अपन टू फिफ्टी ठीक है तो अगर यहां पे कोई extra number दिया वा है तो फिर अगर आप किलो ग्राम कर रहे हैं तो 1000 से multiply करने की बाद इससे भी रियक्ट करेंगे इससे भी multiply करेंगे तो थ्री किलो ग्राम इसको स्टू थ्री इंट्री इंट्री थाउदन ग्राम्स इससे सवाल मैं नहीं बता रहा ताकि कुछ आप भी कुछ भी करें तो फुफुली बास समझ में आ गई होगी और अगर अभी भी को मसला हो तो आप जरूर मुझे मज़ीद रापते के बात पालूम कर सकते हैं इसमें ओके जी सामरे कुम